नमश्कार दोस्तों भगवान आप सभी का भला करो और आपके सारी एक्षाय है वह मनों कावने पूरी हो दोस्तों आज इस हांत का विशलेशन कर आप सभी के सामने प्रस्तूत करूँगा जिसमें सरपधम फिंगर की यहां एनलेसेस के वाद इस पुरे पाम का एनलाइस करते के वे आपके सामने व्यक्त करूँगा तो सरपधम आते हैं फिंगर की लेंध के विशय में तो फिंगर की लेंध पुरे पाम के कंपेरजन में आपको ना ज्यादा लौंग और ना ज्यादा शॉट देखने को मिलेगी ऐसे लोग काम निकलवाने में तकरीबन माहिर देखन कार्य करना बहुत पसंद करते हैं और जितना ये सोतनता पुर्वक काम करें इतना ज़्यादा उनके लिए ये बेनिफीशियल रहने वाला रहेगा इससे लोग आम तोर पर किसी के अंडर में कोई वर्ग जो है प्रॉपलली नहीं कर पाते हैं फिंगर के उपर सिधी खड़ी रेखा फ्रेंडली नेचर को इंडिकेट करता है जो बताता है कि बहुत मिलनसार सोभव आपका रहेगा हर माहूल में आसानी से तकरिबन धल जाने वाले रहेंगे और गठान यहाँ पर आपकी बहुत अच्छी है जो यही बताती है कि इसपस् बोल देने वाले रहेंगे कोई भी बात मन के अंदर नहीं रखेंगे और बहुत अच्छे ढंग से अपनी बात को प्रस्तूद भी कर देने वाले रहेंगे लिटिल फिंगर की लेंध भी तकरिबन ठीक है जिसके करण communication skill में किसी परकार की प्रॉब्लम जादा नहीं होती औ और ब्राइट चांसेज बनता है बिजनस में प्रोग्रेस करने का थर्ड और फर्स्ट फिंगर के लें तक्रिबन सेम है जिसके करण गुरु की क्वालिटी के करण बहुत अच्छी लीडर्शिप क्वालिटी, नेत्रित्व शम्ता ग्यान अरजित करने की शम्ता आप जिसे लोगों में अच्छी होती है शनी के और जुका होने के करण धार्मिक्ता आपके अंदर जाद रहेगी और सूरी किफ जो यहां लें थे वो भी अच्छी होने के करण एक प्रकार का रिस्क टेकिंग नेचर रहेगा साथ ही साथ बहुत अच्छी कलातमक गति वीधी भी आपके अंदर रहने वाली रहेगी अंगुठा जो है थोड़ा सा पीछी के और बैंट हो रहा है जो एक प्रकार की अब वहीं थांब के विश्य में चर्चा करें तो देख पाएंगे यहां पर अंगुठा जो है इनका थोड़ा सा जो है पीछे के और बैंट है मुड़ावा है जब इस प्रकार की योग होते हैं तो यह फ्लक्सिबल नेचर को इंडिकेट करता है जो बताता है कि वेक्ति हर माहोल में और हर परिस्थिति में अपने आपको बखुबी ढाल लेने वाला रहेगा आते हैं पाम के साइज में तो प्योर जो है इनका रेक्टिंगूलर पाम यहाँ इंडिकेट हो रहा है जो एक प्रकार की बोलने की कला को बहुत अच्छा बताता है बोलने चालने की कला, परिस्थितिkay को समझने की कला एवं हर परिस्थीती में अपने आपको ढाल लेने की और कोई भी मुकाम हासिल कर लेने की काविलत भी बहुत अच्छी देखने को मिलती है गुरु परवत जो है आपका दबा हुआ है अंद्रूनी सुर्वाती छेतर से जिसके करण थोड़ा जो है परिवारिक जीवन में असंतुष्टी का सामना करना पड़ेगा थोड़ा सा जो है किसी ना किसी प्रकार का दिक्कत या किसी ना किसी प्रकार का तनाव जो है पारिवारिक जीवन में रह सकता है या उस प्रकार का सहीयोग प्राप्ति आपको जो है नहीं हो पाएगा हलाकि यहाँ पर बहुत अच्छी progress line गई हुई है आपके life line से निकल के जो बहुत अच्छी progress को, अध्यात्मिक रूची को, जीवन में दिन परति दिन होने वाले परिवर्तुन को बताती है कि life में royalty आएगी, standard of living बढ़ेगी, सुक्स विधाने जो है दिन प्रति दिन बढ़ती चले जाएगी आड़ी रेखा है जो है ये धाधार्मिक्ता को अध्यात्मिक क्रियाओं को ग्यान को बताती है जो आप अपनी जीवन में अच्छा जो है ग्यात कर पाएंगे शनी परवत भी यहाँ पर जो है दबा हुआ है जिसके करण कोई भी चीज आसानी से नहीं मिलेगी आपको उस चीज के लिए परिक्ष्ट्रम या थोड़ा सा जो है सब्र जो है आपका इम्तिखा लेने वाला रहेगा हर चीज आप अपनी जीवन में हासिल कर पाएंगे परन्तु थोड़ा देरी से भाग गिरेखा की विशे में चर्चा करें सुरवाती नीचे से ही है लेकिन धुनली रेखा है जिसके करण परिणाम कुछ सफल नहीं रहेंगे तकरिबन 30 के उमर तक और उसके बाद इस प्रकार से आपके हाथ में एक बहुत अच्छी मून लख लाइन निकल के सिधे शनी के छेतरे तक पहुच रही है मौन लख लैन का सबसे बेस्ट फायदा यही होता है कि ये मेरीज के बाद होने वाले सकसेश को इंडिकेट करता है कि लाइफ पार्टनर का आपके जीवन में सपोर्ट रहेगा या उनका लख रहेगा जिसके करण आपके लाइफ में प्रोग्रेस अच्छा होगा विदेशी भूमी यानि foreign traveling के chances 100% है विदेशी भूमी से लाभ में भी मिलेगा support हर प्रकार का मिलेगा आपको दूसरे लोगों से एवं दूसरी जगहों से यही reason है कि जितनी ज़्यादा यात्रा करेंगे जर्मिस्थान से दूर रहेंगे उतना ज़्यादा आपके जीवन में progress होता चला जाएगा तो यह प्रकार का supportive line है जब दोलो लाइन मर्ज होकर के एकसा चले तो यह अपने आप में भाग्यवान होने का सूचक होता है तो धन जीवन में अच्छा रहेगा कोई कमी नहीं है double source of earning रहेगी क्योंकि बार बार यह रेखा चल करके आगे विभाजित हो रहे है तो एक से ज़्यादा sources से earning आपकी जीवन में रहने वाली रहेगी थोड़े शनी के उपाय करिए तो चीजे और आशानी से आपको मिल जाने वाली रहेगी सूरी परवत पर चर्चा करें तो सूरी पर भी एक सतिती करेगा थोड़ी confusing mind की निशानी हो जाती है कही न कहीं ध्यान का भटकाओ एवं खासकर यह career में होने वाले भटकाओ को बताता है कि कभी आपका मन इस छेतर में लग रहा है तो कभी आपका मन उस छेतर में लग रहा है तो properly time नहीं दे पाने के कारण किसी एक छेतर में अच्छा खासा progress ना मिल पाने की योगों को बताता है तो थोड़ा decide करिए कि कौन सा field आपके लिए suitable है किसमें success मिलेगा और एक field को properly लेके चलिए क्योंकि सूरी रेखा आपकी एक रेखा बहुत अच्छी है जिसके कारण name fame मिलने के chances यहाँ पर बहुत bright है मरकरी यानि बूद परवत भी आपका बहुत अच्छा है जब यहाँ पर एक सेतर दिक रेखा हो तो आँख मूंद कर व्यापार के छेतर में पाउं रख देने चाहिए क्योंकि उन्नती आप जिसे लोगों को ही उसमें मिलती है यह एक प्रकार के आकरशित व्यक्तितों को बताता है यह बता रहा है कि आप में कुछ न कुछ हैसी बात है कि लोग आपके तरफ आकरशित हो जा या फिर आप जो है लोगों को बान दे रहें तो ये प्रकर का बिजनस लखे जो अच्छा सक्सिस देगा चतुर चाला किस्म के रहेंगे लोगों को समझने की काबिलेत उनसे काम निकलवाने की काबिलेत आपको बुध दे रहा है आपका बुधी विवेक बढ़ा रहा है तो ये बहुत प्रबल योग बन रहे हैं फ्रदेर एक आपकी गुरू के छेतर से कनेक्टेड है और बिल्कुल गुरू के छेतर से ही कनेक्ट हो करके चल भी रही है जिसके करण ये एक प्रकर की emotional nature को indicate करता है भावुकता बहुत ज़्यादा रहेगी इसमें सबसे खराब बात यही है कि आप जैसे लोगों को धोखा बड़ी आसने से मिल जाता है कोई भी वेक्ति आपका इसलिए फायदा उठा सकता है काम निकलवाया सकता है तो थोड़ा emotional nature को कम करते एवं दर किनार करते हुए practicality अपने life में आपको ज़्यादा लानी रहेगी साधी साथ बहुत जल्दी किसी पर भरोसा नहीं करना है हाला कि बहुत ज़्यादा इमाददार रहेंगे जिससे relation रखेंगे अपने तरफ से 100% देंगे और गुरू से connected होने के कारण सुख सुईधा के पीछे आपकी भागदोर या चाहत जो है ज़्यादा रहने वाली रहेगी आते हैं mind line के उपर तो mind line आपका independent चल रहा है इस प्रकार से एकदम straight एक तो आपके अंदर जिद्धीपन भी रहेगा साथ इसाथ independent approach भी रहेगी जो के finger से देखने को मिलिया था सीधी मस्तिश्क्रेखा straightforward nature को indicate करती है बता रहे ही है कि आप logical रहेंगे life में knowledge अच्छा गेन करेंगे अपने knowledge अपने खुद के बुद्धी के बलबुते पर life में progress अच्छा कर पाएंगे तो इस प्रगर के मस्तिश्क्रेखा powerful mind line होती है जो बताती है कि वक्ती हर situation हर परिस्थीती में अपने आपको बहुत अच्छे से deal कर लेने वाला रहेगा वहीं आपकी जो life line है ये गुरू से connected है जिसके करण बहुत ambitious रहेंगे और अंत में आ करके विभाजित हुई है केतु के छेतर पर जिसके करण traveling life में बहुत अच्छे रहेगी यात्राओं को सुख बहुत अच्छा मिलेगा उन्नती जो है life में बहुत अच्छे आपकी रहेगी जो जो चाहेंगे तक्रिबन हर चीज आपको हासिल होगी और गुरू से connected होने के करण आपके अंदर जून एक अलग ही level करहेगा किसी भी चीज को हासिल हो पाने का जब तक आप अपने dream aim को achieve नहीं कर लेंगे तब तक आप उस चीज के पीछे हाथ धोकर के पड़े ही रहेंगे यही एक मातर रीजन है कि life में आप properly successful साबित होने वाले रहेंगे मंगल रेखा भी है जो एक प्रकार से influence को indicate करती है कि किसी व्यक्ति के द्वारा आप अपने जीवन में influence होने वाले रहेंगे यानि उसके बातों को जादा गोर करेंगे उनके बातों पे जादा अमल करेंगे साथी साथ ये एक बहुत अच्छे होसले को भी बताता है कि life में बहुत अच्छा होसला रहेगा आपके अंदर जुनून रहेगा किसे भी चीज को हसल करने का अंद्रूनी बाहरी मंगल दोनों तकरिबन अच्छे हैं शुब परिणाम दे रहे हैं जिसके करण शाररिक गठन बलता एवां मानसिक बल दोनों बहुत अच्छा रहेगा धेरिवान साहसीपन आप अपने अंदर जितना रखेंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा रहने वाले रहेंगे कोई दिक्कत यहां नहीं है और जितनी आड़ी रेखा है यह अन्नेसेसरी वरीज को बताती है जो कि अनावश्यक चिंता हैं जो बता रहे हैं कि जादा सोचने विचानने के कारण इस प्रकार की रेखा आती है जो कि मानसिक तनाव धन की हानी एवन प बहुत अच्छा कमाएंगे, बहुत अच्छा धन आपके पास रहेगा, लेकिन वो पेसा रुकेगा, बचेगा, एवं बढ़ेगा नहीं, तो यही है कि आप investment करें, बहुत अच्छा रहेगा, या उस पेसे की जिम्मेदारी अपने पतिनी, या माता जीगो, या किसी भी घर के सदस्य को दे देवें, जिसके कारण वो पेसा कम से कम रुके और उसका सदुप्योग हो सके, तो यह थी कुछ महत्मुन बात है आपके हाथ से related, आशा करता हूं सभी प्रशनों को तर मिल गया हूं, कोई और रहेगा हो तो जरूर पूछे तब तक आपका बहुत बहुत धन अबने वाद